सब्सक्राइब करें shravan lecturer चैनल को और बेल आइकन दबाएं सबसे पहले वीडियो देखने के लिए। हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं class 10 hindi का दो वेरी इंपॉर्टेंट पद्यांश। ये दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपके सिलेबस में भी है। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखना ताकि आप लोग इन दोनों को समझ सकें और आसानी से आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा जाए तो आप आसानी से लिख सकें। दोस्तों लिखा हुआ है, मैं अपनी सब गाय चरई हूँ, प्रात होत बाल कह संग जई हूँ, तेरे कहे न रही हूँ, ग्वाल बाल ग्वाइनी के भीतर न कहूँ डर नहीं लागत, आजहु न सोई हूँ नंद दुहाई र-, रहने रहूँगे जागत, और ग्वाल सब गाय चरई हूँ, मैं घर बैठे रही हूँ, सूर श्याम तुम सोई रहो। ठीक है, अब प्रात जान मैं दई हूँ। अब दोस्तों इसका अर्थ क्या होता है, क्या व्याख्या। अब हमें इसका व्याख्या करना भाई कठिन होता है, मैंने इसे पढ़ लिया बट अब हमें इसका व्याख्या करना है। ठीक है, अब व्याख्या हम इसका कैसे करें, तो एक एक स्टेप लाइन, पहला लाइन समझिए, दूसरा लाइन, तीसरा लाइन, चौथा लाइन, पांचवा लाइन, छठवां लाइन। ठीक है, मैं एक एक लाइन समझाऊंगा तो ध्यान से देखिए। मैं अपनी सब गाय चराई हूँ। देखिए बाल कृष्ण जी अपनी माता यशोदा से हट करते हुए कहते हैं, हे माता, ठीक है, अपनी माता यशोदा से कहते हैं, हट करते हुए कहते हैं, हे माता मैं अपनी सब गाय चराई हूँ, मैं अपनी सब गायों को चराने वन जाऊंगा। देखिए जो ग्वाल थे गायों को चराने वाले, वो चराते थे, लेकिन अब कहते हैं अपने माता से हट करते हुए कि मैं अपनी सब गाय चराई हूँ, माता मैं अपनी सब गाय चराई हूँ, मैं अपनी सब गाय चराने वन जाऊंगा। ठीक है, प्रात होत बाल के संग जई हूँ, सुबह होते ही मैं अपने बाल द-, बलदाऊ के संग जाऊंगा। प्रात होत बाल के संग जई हूँ। ठीक है, प्रातः होते ही मैं भैया बलराम के साथ वन में गाय चराने जाऊंगा। तेरे कहे न रही हूँ, मैं तेरे कहने पर, यानी कि यशोदा माता से कहते हैं कि मैं तेरे कहने पर घर पे रुकने वाला नहीं हूँ, मैं तेरे कहने पर रुकने वाली नहीं हूँ। ग्वाल बाल ग्वालिनी के भीतर, इतने सारे गायों और ग्वालिनियों के भीतर, ठीक है, न कहूँ डर नहीं लागत, मुझे थोड़ा सा भी डर नहीं लगता है, मुझे थोड़ा सा भी भय नहीं लगता है। आज हूँ न सोई है नंद दुहाई। तो फिर श्री कृष्ण जी अपनी यशोदा माता से कहते हैं, क्या कहते हैं कि आज हम, आज हूँ ना सोई है नंद दुहाई, आज तेरा नंद दुहाई सोने वाला नहीं है। रहने रहेंगे जागत, मैं पूरी रात जागता ही रहूँगा। क्या कहते हैं अपनी यशोदा माता से, आज हूँ ना सोई है नंद दुहाई, आज तेरे नंद सोने वाले नहीं हैं और रही और पूरी रात जागते ही रहेंगे। और ग्वाल सब गाय चराई हैं और सभी जो ग्वाल हैं वो गाय चराने वन जाएंगे, मैं बै, घर बैठे रही हूँ और मैं घर पे बैठा रहूँगा। ठीक है, आगे देखिए, सूर सूर श्याम तुम सोई रहो, अब प्रात जान मैं दई हूँ। फिर कहते हैं उनकी माता यशोदा कहती हैं, surdas जी कहते हैं कि उनकी माता यशोदा क्या कहती हैं, सूर श्याम तुम सोई रहो, श्री कृष्ण जी से कहती हैं तुम सो जाओ, सुबह होते ही मैं आपको जगा दूंगा और फिर आप वन गाय चराने चले जाएंगे। ठीक है, तो इतना समझ में आ गया होगा I hope. अब दोस्तों हम इसे दोबारा बताने से अच्छा है आप लोग इसे वीडियो को पीछे करके इसे देख लीजिए ताकि आप लोगों को भी समझ में आ जाए और हम अपना दूसरा padyansh देखें। ठीक है, तो ये हमारा पहला padyansh था और I hope कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। देखिए क्या कह रहे हैं, मैं अपनी सब गाय चरी हूँ, मैं अपनी सब गायों को चराने वन जाऊंगा, प्रात होत बाल के संग जई हूँ, सुबह होती है सॉरी सुबह होते ही मैं बलदाऊ भैया के संग वन में गाय चराने जाऊंगा। तेरे कहे न रही हूँ, तेरे कहने पर मैं घर पे रुकने वाला नहीं हूँ। ग्वाल बाल ग्वालिनी के भीतर यानी कि गायों और ग्वालिनियों के भीतर मुझे तनको डर नहीं लागत है, मुझे थोड़ा भी भय और डर नहीं लगता है। आज ना सोई है नंद दुहाई, आज मैं सोने वाला नहीं हूँ और पूरी रात जागता ही रहूँगा। और ग्वाल सब गाय चराई हैं और सारे ग्वाल जो हैं वो गाय चराने जाएंगे और मैं घर पे बैठे रही हूँ और मैं घर पे बैठा रहूँगा। surdas जी कहते हैं कि उनकी माता यशोदा कहती है श्री कृष्ण जी तुम सो जाओ, यानी कि तुम सो जाओ, मैं सुबह होती है तुम्हें जग-, जगा दूंगा, आप वन गाय चराने जाएंगे। तो दोस्तों ये था मेरा padyansh नंबर 4। अब हम लोग अगला देखने वाले हैं। ठीक है, तो अगला आइए हम लोग देखते हैं। दोस्तों हमारा अगला padyansh आता है जो कि हमारा ये बहुत ही वेरी इंपॉर्टेंट है, ये आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ देखिए कुछ नज़रिया आप लोग देख सकते हैं यहाँ, ठीक है, यहाँ आप लोग देख सकते हैं कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों इसे ज़रूर देखना। ऊधव मन ना भइल दस बीस, ठीक है, एक हुतो सो गयो श्याम संग कौ अब राधे ईस, इंद्रिय शिथिल भइल के सहु बिन जेहु देही बिन शीस, आशा लागी रहत तन श्वासा, ठीक है, जीवही कोटि बरीस, तुम तो सखा श्याम सुंदर के सकल जोग के ईस। ठीक है, आगे देखिए, सूर हमारे नंद नंदन बिन और नहीं जगदीश। तो हम लोग स्टेप बाय स्टेप एक एक का समझते हैं।
उद्धव मन ना भइल दस बीस। देखिए उद्धव जी, यहाँ समझिए कि जब गोपियों के पास कौन जाते हैं संदेश लेके? उद्धव जी। उद्धव जी जब गोपियों के पास संदेश लेकर जाते हैं तो क्या कहते हैं कि गोपियां इस संदेश को अस्वीकार कर देती हैं, इसे स्वीकार नहीं करती हैं, ठीक है। और कहती हैं क्योंकि वे श्री कृष्ण को छोड़कर किसी अन्य की उपासना करने वाले नहीं हैं, श्री कृष्ण के बिना वो किसी की और उपासना करने वाली नहीं है, गोपियां कहती है, ठीक है। अब इसकी हम लोग व्याख्या करते हैं तो व्याख्या समझिए। उद्धव मन ना भइल दस बीस। उद्धव जी से गोपियां कहती हैं कि हे उद्धव, हमारे कोई दस बीस मन नहीं है, हमारे एक ही मन है, हमारे दस व बीस मन नहीं है, ठीक है। आगे देखिए, एक हुतौ सो गयो श्याम संग कहो और राधे ईस। एक मन था वो तो श्री कृष्ण के साथ चला गया, जो मेरा एक मन था वो तो श्री कृष्ण के साथ चला गया। अब हम किस मन से तुम्हारे बताए हुए निर्गुण ब्राह्मण की उपासना करूं, कब अवराधे ईश। अब मैं तुम्हारे बताए हुए निर्गुण ब्राह्मण की उपासना किस मन से करूं, ठीक है। बिना मन के तो भैया आराधना की नहीं जा सकती। तो वही कह रही हैं कि अब हम तुम्हारे बताए हुए निर्गुण ब्राह्मण की उपासना कैसे करूं। इंद्रिय शिथिल भइल के सौबिन, ठीक है, श्री कृष्ण के यानी कि श्री कृष्ण के बिना किसका, इंद्रियों का, या आप लोग समझिए गोपियों का, इंद्रियां कमजोर हो गई हैं, अर्थात शक्तिहीन हो गई हैं और दुर्बल हो गई हैं, ठीक है। इंद्रियां जो थीं श्री कृष्ण के बिना दुर्बल हो गई हैं, शक्तिहीन हो गई हैं। जय देही बिन शीश, जिस प्रकार से क्या होता है कि ये पूरा शरीर होता है बिना शीश के, उसी प्रकार लग रहा है। आशा लगत रहत तन श्वासा, और आशा लगी रहती है। क्या आशा लगी रहती है कि श्री कृष्ण जी मथुरा से एक बार अवश्य ही लौट कर आएंगे, ठीक है। जी वही कोटि बरिस, इसी की आशा में हम लाखों करोड़ों वर्ष जीवित रह सकते हैं। यही आशा करके कि श्री कृष्ण जी मथुरा से अवश्य लौटेंगे और उनका दर्शन करूंगा, इसी की आशा में गोपियों कह रही हैं कि हम इसी की आशा में लाखों करोड़ों वर्ष जीवित रह सकते हैं। तुम तो हो सखा श्याम सुंदर के, तो गोपियां उद्धव से कहती हैं हे उद्धव, तुम तो श्री कृष्ण जी के मित्र हो और संपूर्ण, और देखिए सकल जोग के ईश, और पूरे योग विद्या का मिलन के उपायों के ज्ञाता हो, और तुम जो विद्या है उसका ज्ञाता हो, मिलन का ज्ञाता हो, ठीक है। आगे देखिए, सूर हमारे नंद नंदन बिन और नहीं जगदीश। सूरदास जी कहती हैं कि हे गोपियाँ, उद्धव से कहती हैं कि हम तुम्हें स्पष्ट, यानी कि पूरा स्पष्ट, कोई वो नहीं है कि संकोच है, स्पष्ट क्या बताती हैं, स्पष्ट बता देना चाहती हूँ कि नंद जी के पुत्र श्री कृष्ण को छेड़ छोड़कर हमारा कोई आराध्य नहीं है, हमारा कोई उपासने का, उपासना करने का उद्देश्य नहीं है, तो हम तुम्हारे बताए हुए निर्गुण ब्राह्मण की उपासना कैसे करूँ। ठीक है, तो ये हमारी आशा है कि आप लोगों को समझ में आ गया हो। तो दोस्तों मैंने आप लोगों को ये वेरी इंपॉर्टेंट दो क्या बताया है पद्यांश, और आप लोग इसे रट लीजिए क्योंकि छः नंबर का आता है और व्याख्या आपका चार नंबर का आता है। और ये आपके किस पाठ से है, तो यह आपके सूर लिखा हुआ है, सूरदास पाठ से है। चलिए आपका छः नंबर कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, तो इस प्रकार से आप लोग इसे रट लीजिए और इसे भी हम लोग देख लेते हैं किस पाठ से है। ये भी दोस्तों आप लोग देखिए सूर पाठ से है, सूरदास जी हैं, तो इसे भी आप लोग रट लीजिए। अगर कोई पूछे किस पाठ से है तो कह दीजिए पद पाठ से है, कौन लिखा है, सूरदास जी लिखे हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको लोगों का ये दो पद्यांश कंप्लीट हो जाता है और इसका व्याख्या भी मैंने आसानी से करवा दिया है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो दोस्तों बेल आइकन होता है उसे प्रेस करना ना भूलिए, वरना आप लोगों को नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा। तो बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि आप लोगों को जो मैं नया नया वीडियो भेजूँ आपके पास सबसे पहले पहुँचे। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए क्या धन्यवाद। तैयारी कर।